रिस्ते के भाई से नवालिक को हो गया प्रेम और घर पहुंचने के बाद आकर किशोरी ने क्यों कर लिया आत्मत्या पुलिस ने दूसरे दिन किशोरी को दस्तियाब कर किया था परिजनों के हवाले बता दें कि रिष्टे के भाई के साथ प्रेम संबन में किषोडी ने जैर खा कर आतम हत्या कर लीग खटना रिवजले के चुरेटा थाना चेतर की है परिजनों का कहना है कि वे रिष्टे के भाई से प्रेम करते थे तो दूसरी और पुलिस गुमशुद्गी के मामले में किशूरी को पास के इक गाउं से दस्तियाब किया गया था पता दें कि नवस्ता चौकी प्रवारी अंकिता दुवेदी ने बताया कि किशूरी की गुमशुद्गी की शिकायच चुरेटा थाने में 28 जून को दर्च कराई गई थी दूसरे दिन पुलिस ने किशूरी को नवस्ता चौकी छेतर से दस्तियाब किया था 17 वर्षी किशूरी जब अपने घर पहुंची तो उसी दिन उसने जहर का सेवन कर लिया जिसे उपचार के लिए रिवा के संजय गांदी अस्पताल में भरती करा गया था जिसकी एक जुलाई को बीती शाम मौत हो गई है इधर परिजनों को कहना है कि रिष्टे के भाई के साथ उसका प्रेम संबन चल रहा था लेकिन इस बात की जानकारी होने नहीं थी वहें दोनों के बीच विवा होना भी संबो नहीं था पुलिस के दौरा जब कि शुरी को पईजनों के सुपुर्द किया गया तो वह घर पहुंची और जहर का सेवन कर लिया कि सोरी की मौत होने के बाद दर संबंदित थाने की पुलिस मौके पर पहुंची है जहां मामने की गंबिर्ता से जाच की जा रही है पुलिस के हाँ से छुड़ा कि लाए चाब ललका लल्ली के वट बाइनाद के साधी करने के इंकार किया है कि नहीं किया हम उससे बात है नहीं किये सब्तरह साल कि लड़का 20 साल को दिनांग 26 चौबिस को पनचोगी शेतर में सूचना हुई सूचना प्राप्ति की लड़की हमारे शेतर से गायब हो गई है जिसे हमने 28 तारीक को दस्तियाब किया था कल दिनांग एक साथ को जानकारी प्राप्त हुई है कि उसने अग्याद जहर खा लिया है और आज उसके मृत्यू की सूचना प्राप्त हुई है जहां हम उसकी कारवाही के लिए हैं बच्ची यह 26 को गायब हुई थी और यह थाना शेतर अंत्रगत्थी दस्तियाब हुई थी अभी तक इसका जहर खाने का को इस पस्ट कारण नहीं पता चला है जांच की जा रही है जो भी कारण आएंगे सामने वो बताया जाएगा वह अपने एक रिष्टेदार की साथी हुई थी परामत हुई परामत